नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे कि क्या क्या लीगल इश्यूज आ सकते हैं Sandeep maheshwari, Prakhar gupta और श्वे-, shwetabh gangwar defamation case में। चलिए, Prakhar gupta ने दो करोड़ रुपए का defamation case लगा दिया है, लेकिन यहाँ पे इस केस में Sandeep maheshwari ने एक रिक्वेस्ट किया है कि shwetabh gangwar को सपोर्ट करिए। Sandeep maheshwari सर के वीडियोस बहुत ही मोटिवेशनल होते हैं। मैं भी बहुत बार Sandeep maheshwari सर के वीडियोस देख के मोटिवेट हुआ हूँ। बहुत ही धन्यवाद सर।
Shwetabh gangwar ये एक पॉपुलर youtuber है और एक ऑथर है, लेकिन आज ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम में है जिसकी वजह से हमारी टीम ने इनको इनवाइट किया है। प्रॉब्लम ये है कि एक 26 साल का लड़का है जिसको मैं प्यार से छोटी बच्ची बोलता हूं, उसने ना सिर्फ मुझ पर बल्कि इन पर भी 2 करोड़ का केस फाइल किया है और आज की डेट में ये इमोशनली और फाइनेंशियली इस कंडीशन में नहीं है कि उस केस को अकेले लड़ सके, इसलिए इनको हमारे सबके सपोर्ट की जरूरत है। तो श्वेताभ, अब मैं आपसे समझना चाहूंगा कि ऐसा क्या हो गया कि एक टाइम पर जिस इंसान को आप अपना छोटा भाई बोलते थे, आज वो इंसान आपको बर्बाद करना चाहता है।
भाई था जो भी था, लाइक ये तो you know like that's how we started basically. हमारा करियर जो भी स्टार्ट हुआ है वो ऐसे ही स्टार्ट हुआ है।
आप उसको कैसे मिले थे, कैसे जानते हो उसको?
ओके, जब 500 आई थिंक इसके सब्सक्राइबर्स, अपेरेंटली अभी मुझे भी पता चला कि इसके 500 सब्सक्राइबर्स थे कि जब मैंने रीच आउट किया तो he was making videos on me, he made a video on me. उसमें भी इसके रिएक्शन काफ़ी ब्रैश थे, काफ़ी एटीट्यूड था जो भी था। prakhar का मेरे को वीडियो देखा होगा और मैंने इसको रीच आउट कर डाला। इवन तो इसका वीडियो एक्चुअल में काफ़ी रूड था जो मेरे पे बनाया था, बट मेरे को सबसे फर्क नहीं पड़ता। मैंने कहा भाई मेरे को अच्छा लगा आ जा, एंड हमारी बात हुई। मैंने कहा मैं तेरे को फुल सपोर्ट करूँगा, मेरे पे छोड़ दे। मैंने इसके चैनल पे पॉडकास्ट किया और मेरा जो पहला कोलैबोरेशन है उसी के अंदर वीडियो में उसी में मैंने बोला है क्लियरली कि ये मेरा छोटा भाई है। सच बताऊं इस वक्त I don't know who this person is, I, I have no idea, because जो चीज़ें like if I have ideas वो फिर बोलने लायक नहीं है, मतलब अच्छे नहीं है, तो obviously for very obvious reasons वो अच्छे नहीं है, तो वही है। एंड, uh, I don't know, मेरे को काफ़ी शॉक हुआ हूँ मैं इस
अगर वो ये देखते हैं कि एक क्रिएटर के अगेंस्ट जो कि इतनी बुरी कंडीशन में है, उसके अगेंस्ट केस हो रहा है, क्यों? क्योंकि आपकी जो फैमिली है वो बहुत ही पावरफुल है या बहुत ही पैसे वाले हैं और वो छोटे क्रिएटर को दबा सकते हैं और कोई क्रिएटर उसकी हेल्प करने के लिए नहीं आ रहा है, ना पब्लिक कुछ कह रही है। तो मुझे ये बता दो, उसके बाद में कौन रोकेगा किसी भी बॉलीवुड सेलिब्रिटी को या किसी भी कॉर्पोरेट को हर बात पे केस करने से?
हम्म,
मेरी आप सबसे हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट है, जितने भी youtube के क्रिएटर्स हैं, अरे भाई साहब इनके साथ में खड़े हो जाओ, क्योंकि अगर आज आप खड़े नहीं हुए तो कल आपके साथ में कोई खड़ा नहीं होगा।
हम्म, कोई खड़ा नहीं होगा।
कोई भी आकर के आपके अगेंस्ट केस करेगा, ना आपके साथ में पब्लिक खड़ी होगी, ना आपके साथ में कोई क्रिएटर खड़ा होगा।
आप चाहे एक youtuber हो, चाहे छोटे हो, चाहे बड़े हो, चाहे ऑडियंस हो, अपनी आवाज़ उठाओ। वक्त आ गया है। अगर आज चुप रहे तो कल आपके लिए कोई आवाज़ नहीं उठाएगा।
Shwetabh gangwar को बचाने की कोशिश में Sandeep maheshwari ने ओपनली अपने youtube चैनल पर अपॉलोजी भी दी है। प्लीज़ फॉरगिव मी, मैं हाथ जोड़कर तुमसे माफ़ी माँगता हूँ। अगर मेरी पब्लिक अपॉलोजी से तुम्हारी ईगो सेटिस्फाई होती है तो ये मेरी आखिरी कोशिश है। ठीक है, तो इस तरीके से उन्होंने रिक्वेस्ट भी किया है। अब इसमें क्या लीगल इश्यूज हैं वो भी जान लेते हैं। Issue one, whether plaintiff proves that defendants defamed the plaintiff. क्या प्लेंटिफ मतलब वादी ने प्रतिवादी का अपमान किया है, ये देखना बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट होता है। ठीक है, और ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि सही में इनका डिफेमेशन हुआ भी है या नहीं, क्योंकि ये दोनों अगर दोस्त हैं तो इन दोनों के बीच में कुछ कंसेंट हुआ है। ठीक है, कंसेंट यानी कि समझौता हुआ हुआ है, या फिर ये दोनों पहले से ही दोस्त हैं, कुछ पर्सनल ग्रज हो गया इन दोनों के बीच में, ऐसा कुछ हुआ है या नहीं, इन चीज़ों पे ये निर्धार करता है। लेकिन डिफेमेशन इन द सेंस कि इनका कैसे इनके इंटेलेक्चुअल इम्प्यूटेशन हुआ है वो देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इस केस में इश्यू नंबर टू ये बन सकता है, whether this court has jurisdiction to entertain the suit of the plaintiff. Plaintiff का जो सूट है क्या इस कोर्ट के सामने स्टैंड हो सकता है, या फिर इस कोर्ट को क्या वो न्याय व्याप्ति है जिससे कि इस कोर्ट को इस केस को चलाने का पावर मिलेगा। दो करोड़ का मैटर है तो ये मैटर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट तक भी जा सकता है, लेकिन अगर प्लेंटिफ चाहता है कि पनिशमेंट दी जानी चाहिए तब इस केस को सिर्फ क्रिमिनल कोर्ट हैंडल कर सकता है। अब हम चलते हैं इश्यू नंबर थ्री पे। इश्यू नंबर थ्री ये हो सकता है whether the plaintiff is entitled to claim rupees 2 crores as compensation for alleged defamation by defendants. क्या प्लेंटिफ दो करोड़ क्लेम कर सकते हैं इतने डिफेमेशन के लिए? अगर डिफेमेशन प्रूव भी हो जाता है तब ये भी डिसाइड करना पड़ता है। वही बात लीगल टीम जो है, Sandeep maheshwari जी का जो लीगल टीम है वो यही कह रहा है कि अगर कंपेंसेशन डिमांड भी किया जा रहा है तो इतना क्यों चाहिए, उस बात को बताने का बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कितना लॉस हो रहा है या फिर हो चुका है ये सारी बातें कोर्ट के सामने मैटर करती हैं। अब हम चलते हैं इश्यू नंबर फोर पे। इश्यू नंबर क्या हो सकता है? Issue number four, whether the investigation is required to be conducted on cyber bullying, cyber defamation or whether it amounts to consented act of the alleging parties to create a hype over the internet. मतलब कि क्या ये केस ही खुद एक कॉन्स्पिरेसी है, क्योंकि बहुत सारे केसेस ऐसे आ रहे हैं कोर्ट के सामने कि यहाँ पे कोर्ट का ही मजाक बनाया जा रहा है, यानी कि दोनों पार्टी मिलजुल के भी कर सकते हैं, क्या ऐसा भी हो सकता है? लेकिन ये फाइंडिंग भी करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये फाइंडिंग इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि दिन ब दिन पेंडेंसी ऑफ केसेस बढ़ते जा रहे हैं। इशू नंबर फाइव पे चल सकते हैं कि इशू नंबर फाइव क्या हो सकता है। Issue number five, what remedy और ऑर्डर। क्या ये केस डिसमिस हो सकता है? क्या ये केस प्लेंटिफ विन होके क्या प्लेंटिफ को दो करोड़ रुपए का एंटाइटलमेंट किया जा सकता है, या फिर ये इसमें कुछ कॉन्स्पिरेसी चली हुई है? तो ये सब पॉइंट्स को कोर्ट को देखना पड़ेगा और इन सब पॉइंट्स को देखने के लिए कोर्ट को फुल पावर्स है। जुडिशरी पे भी बहुत सारा बर्डन होता है। Burden on judiciary due to celebrity cases. Film actors and celebrities plan and create controversies to seek attention of viewers. These things help them to get more monetary benefits. But these things leads to increase the number of cases. Thus, courts having all the